हाय फ्रेंड्स, मेरा नाम है रेहान और आप सभी का स्वागत करता हूं मेरे यूट्यूब चैनल RehanAutomobile में। तो आज मैं आप लोगों के लिए काफ़ी इम्पोर्टेंट टॉपिक पे वीडियो लेकर के आ गया हूं, जो टॉपिक है Road Tax के ऊपर में। जैसे कि बहुत सारे लोग मुझसे पूछ रहे थे कि रेहान सर Road Tax क्या होता है, कितने साल के लिए हम उसको पेड कर सकते हैं, या फिर अगर Road Tax Fail हो जाए तो क्या हम कार चला सकते हैं, क्या उसमें फ़ाइन होगा या नहीं होगा। तो आइए जानते हैं इन्हीं सब बातों को और वीडियो शुरू करते हैं। वीडियो अच्छा लगता होगा तो वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और चैनल को बिल्कुल सब्सक्राइब कर ले, ऑल नोटिफिकेशन ऑन कर लें, जिससे आप लोगों को मेरी वीडियो सबसे पहले मिले। और हाँ, यहाँ पे मेरा इंस्टाग्राम आईडी आ रहा होगा, वहाँ पे भी आप मुझे फॉलो करके अपनी कार और बाइक से रिलेटेड जो भी डाउट्स हैं वो मुझसे आप बिल्कुल पूछ सकते हैं। तो चलिए आज का वीडियो शुरू करते हैं और आप लोगों को बताते हैं Road Tax के बारे में। तो जिन लोगों को Road Tax के बारे में पता है तो वो तो बहुत अच्छी बात है, लेकिन आज का वीडियो उन लोगों के लिए होने वाली है जिन लोगों को ये पता नहीं कि Road Tax क्या होता है। तो जब हम कोई न्यू कार ख़रीदते हैं, प्राइवेट कार ख़रीदते हैं, झारखंड और बिहार में एक ही सर्कल है, तो जनरली हम लोगों को 90% जो कार होते हैं वो 15 साल के लिए Road Tax करके दिया जाता है। जो ऑन रोड प्राइस होता है उसमें 15 साल के लिए Road Tax पेड किया हुआ रहता है। और कॉमर्शियल कार का जो Road Tax होता है या उसका जो पेपर होता है उसके लिए मैं आप लोगों के लिए एक अलग से सेपरेट वीडियो बना दूंगा। फिलहाल आज हम बात करते हैं प्राइवेट नंबर के बारे में। तो आप लोगों ने जान लिया होगा कि जब आप न्यू कार खरीदते हैं उस समय उस कार में जितने भी आपको ऑन रोड प्राइस देने होते हैं उसमें आपका 15 साल के लिए Road Tax पेड किया हुआ रहता है और आप आराम से कार लेकर के चलते हैं, किसी तरह का कोई फ़ाइन होने का डर नहीं रहता है, कोई चालान होने का डर नहीं रहता है। लेकिन हाँ, जब कार पुरानी हो जाती है, जैसे कि अगर 15 साल के आप करीब आने लगते हैं, जैसे कि अगर कोई कार 2006 में ख़रीदा गया होगा तो उसका Road Tax का टाइम 2021 में आ जाएगा, या कोई कार 2007 में ख़रीदा होगा तो उसका Road Tax का टाइम 2022 में आ जाएगा। अब आप लोगों के मन में एक क्वेश्चन रहता है कि सर Road Tax फिर से हम डाल सकते हैं कि नहीं, या री रजिस्ट्रेशन कर सकते हैं कि नहीं। तो हाँ, बिल्कुल Road Tax आप हमारे यहाँ झारखंड और बिहार में 5 साल के लिए आप पेड कर सकते हैं, जिसको री रजिस्ट्रेशन भी बोलते हैं। अब बहुत सारे लोग कंफ्यूज हो जाते हैं कि री रजिस्ट्रेशन क्या होता है, Road Tax क्या होता है। तो री रजिस्ट्रेशन और Road Tax अगर आसान भाषा में समझें तो एक ही चीज़ है। तो जब आपका Road Tax एक्सपायर होने वाला होता है या जब आपका एक्सपायर होगा, मान लीजिए जिनका कार 2006 का होगा या 7 का होगा, जिसका 21 या 22 में एक्सपायर होने वाला होगा, तो 5 साल के लिए आप Road Tax पेड कर सकते हैं। उसी को री रजिस्ट्रेशन भी बोलते हैं। तो री रजिस्ट्रेशन का मतलब ये नहीं कि आपको फिर से कोई नया नंबर मिलने वाला है, नंबर तो आपका वही रहेगा, लेकिन 5 साल के लिए रोड में चलने के लिए आपको एक परमिट मिल जाएगा। आप 5 साल तक आराम से चल सकते हैं, किसी तरह का कोई फ़ाइन नहीं होगा, कोई चालान नहीं होगा और आप निश्चिंत होकर के फिर से चल सकते हैं।
तो यहाँ तक आप लोगों ने जान लिया कि जब हम कोई न्यू कार खरीदते हैं, प्राइवेट नंबर कार खरीदते हैं झारखंड बिहार का, तो 15 साल के लिए उसका Road tax किया हुआ रहता है। हाँ, और जब उसका डेट करीब आने लगे, जब उसका साल करीब आने लगे, तो उससे एक महीना दो महीना पहले आप लोगों को री रजिस्ट्रेशन के लिए अप्लाई कर देना है। और री रजिस्ट्रेशन और Road tax एक ही होता है। अगर आप फिर से री रजिस्ट्रेशन कराते हैं तो नंबर चेंज नहीं होता है, पाँच साल के लिए आपका वैलिडिटी बढ़ जाता है। आप पाँच साल के लिए इत्मीनान से कार अपनी चला सकते हैं। तो उम्मीद करते हैं कि आप लोगों का जो डाउट है वो क्लियर हो गया होगा। अब बहुत सारे लोग सेकेंड हैंड में जब कोई कार ख़रीदते हैं या कार ख़रीदना चाहते हैं तो उनके लिए मैं ये बता दूं, जब आप 2006 का या 7 का या 5 का या 4 का कार देखते हैं तो आपको उसमें यही Road tax चेक करना है कि कितने दिन तक उसका Road tax पेड किया हुआ है। ये काफ़ी इम्पोर्टेंट है, बहुत सारे लोग नहीं जानते हैं, देखते हैं कि आरसी है, इंश्योरेंस है, पॉल्यूशन है तो गाड़ी खरीद लेते हैं, लेकिन Road tax भी आप लोगों को चेक करना बहुत ज़रूरी है, क्योंकि जब से मोटर व्हीकल एक्ट लागू हो गया है रोड पे काफ़ी फ़ाइन हो रहा है और चालान हो रहा है। तो इस फ़ाइन और चालान से आप लोगों को बचना है तो आप लोगों को पूरा पेपर ओके रखना होगा। अब अगर मान लीजिए कि आपके पास कोई कार है और आप Road tax पेड नहीं किए हो और उसका टैक्स Fail हो गया है, तो उस सूरत में क्या करना होगा? तो उसमें अगर आप कार को लेकर के चलते हैं तो फाइन भी हो सकता है, चालान भी होगा और उसको आपको बिल्कुल चलाने का परमिशन बिल्कुल नहीं है। उस कार का सिर्फ एक ही कंडीशन है, आप उसको सेल भी नहीं कर सकते हैं। उसका सिर्फ एक ही कंडीशन है कि आपको उस कार को स्क्रैप में देना होगा और स्क्रैप का मतलब होता है कि कबाड़ी में कटवाना होगा। अब इसका जो वैल्यू होता है बहुत कम होता है। अगर हम छोटी कार का बात करें, जैसे मारुति 800 हो गया या ऑल्टो हो गया या सेंट्रो हो गया, तो इस तरीके का जो भी कार है, छोटी कार है, उसका जो स्क्रैप वैल्यू है मैक्सिमम आपको मिलेगा तो 15 से बीस हज़ार, उससे ज़्यादा नहीं मिलने वाला है। और अगर आपके पास सेवन सीटर है, कोई बड़ा गाड़ी है, जैसे कि सूमो है, स्कॉर्पियो है, जाइलो है, टवेरा है या क्वालिस है, अगर इसका Road tax ख़त्म हो गया होगा तो इसका तो इसका भी स्क्रैप वैल्यू कोई बहुत ज़्यादा नहीं जाता है, चालीस हज़ार से पचास हज़ार मैक्सिमम जाता है। अगर आपके पास क्यों ना स्कॉर्पियो है तो उसका भी जो स्क्रैप वैल्यू है वो मैक्सिमम पचास हज़ार तक मिलता है। तो अगर आपके पास कोई पुरानी कार है और Road tax पेड नहीं किया हुआ है और आप ऐसे जगह चलते हैं जहाँ पे फ़ाइन और चालान होने का चांसेस है, तो आप उसका Road tax पेड कर लें और आराम से चलें। और हाँ, अगर आप सेकेंड हैंड कोई कार ख़रीदते हैं, कोई पुरानी कार ख़रीदते हैं 2005 का, 4 का, 3 का, 2 का, 2006 का, 2007 का, तो उसका Road tax चेक करना आप लोगों के लिए बहुत ज़रूरी है। तो उम्मीद करते हैं कि आज मैंने आप लोगों को जो कुछ भी बताया आसान भाषा में, बिल्कुल सिंपल भाषा में, वो आप लोगों को समझ में आया होगा। तो आज का वीडियो यहीं कंप्लीट करते हैं और आप लोगों से मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। तब तक के लिए अपना ख्याल रखें और खुश रहें।